आज मैं लेकर आई हूँ बड़ी मज़ेदार की रेसिपी, बहुत बहुत मज़ेदार की और एकदम अथेंटिक रेसिपी है। बनाने में कोई दिक्कत नहीं, बहुत जल्दी बनती है और फटाफट बनती है, एकदम खस्ता करारी mung daal Kachori. आज की जो रेसिपी है वो mung daal Kachori है फ्रेंड्स। अगर इसे आप बनाना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा। बहुत मज़ेदार की कचौरी बनेगी, एकदम फूली फूली और खस्ता कचौरी। तो जो है चलिए बनाना शुरू करते हैं। बहुत बहुत मज़ेदार की रेसिपी है। तो इसे बनाने के लिए हमने लिया है एक बड़ी सी थाली या परात। इसके अंदर हम डाल देंगे 2 cup maida या गेहूं का आटा। अगर आप बनाना चाहते हैं गेहूं के आटे में तो मैदे की जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। तो मैं ये ली हूँ 2 cup maida. अब थोड़ा सा चम्मच से इनको जगह कर लेंगे बीच में। अब यहाँ पर हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब मैंने लिया है 4 से 5 बड़े चम्मच यहाँ पर घी। अब इसको क्या करेंगे, मोयम हम नहीं देंगे, बस घी डालकर डायरेक्ट गुनगुना पानी लेकर इनके ऊपर डालकर और इनका एक सख्त सा डो बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गुनगुना पानी लिया है, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, मैदा को डो लगाते समय गुनगुना पानी का यूज करना है। तो इनको हम थोड़ा-थोड़ा पानी छिड़क कर एक एकदम सख्त आटा बना डो लगाकर तैयार करके रखेंगे। तो एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये मैदा है बहुत जल्दी से गीला हो जाएगा और आप इनको डो नहीं बना पाएंगे। तो मैंने यहाँ पर डो बनाकर तैयार कर लिया है। 1 कप पानी पूरा लग गया है। तो इनको बस मसल मसल कर डो बनाना है। जब इस कंसिस्टेंसी में आ जाए तो इनको बहुत तेज़ से मसल मसल कर, ताकत लगा लगा कर मसल कर रख देना है। अब इनके ऊपर एक सूती कपड़ा बिछा देंगे, मतलब इन्हें ढक देंगे कम से कम 10 से 15 मिनट, थोड़ा सा ये जो है फूल जाए। तो अब मैंने यहाँ पर लिया है 1 cup moong dal. ये धुली हुई मूंग दाल है। मैंने इन्हें 1 घंटे पहले पानी में भिगो कर रख दिया था और ये अच्छी तरीके से गल गई है। तो मैंने 2 से 3 पानी इनको धो लिया है और अच्छा से साफ़ कर लिया है। तो यहाँ पर लेंगे एक मिक्सी का जार, इनके अंदर हम सभी दाल को डाल देंगे।
मूंग की दाल बहुत जल्दी गल जाती है, तो एक घंटे पहले मैंने इनको भिगा कर रखा था और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो मैं इनका पीस कर पेस्ट तैयार करूँगी। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने रखा है एक पैन। पैन के अंदर दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच सौंफ और मैंने यहाँ पर लिया है हींग, आधी छोटी चम्मच हींग लिया है। ये डाइजेस्ट में हेल्प करेगी आपको। तो अब इसमें थोड़े से स्पाइसेस डाल देते हैं, जैसे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर। अब यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच लिया है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी इसमें ज़रूर डालिएगा अगर आपके पास है फ्रेंड्स, स्किप मत कीजिएगा। अब यहाँ पर हमने लिया है मूंग दाल को, जो मैंने पेस्ट तैयार किया था पीस कर। अब इसको कढ़ाई में डाल देंगे पैन में और इन्हें लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे कम से कम सात से आठ मिनट। और इस कंसिस्टेंसी में जब मूंग दाल आ जाए, एकदम भरभरा सा हो जाए, तब इनको हम क्या करेंगे, जान लीजिए कि अब ये पक गया है, मतलब इनकी भुनाई अच्छी तरीके से हो गई है। तो इस तरीके से भून कर तैयार करना है। तो मैंने इनको भून कर तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन्हें रखेंगे साइड में। तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है इनको भूनने में, एकदम लो टू मीडियम में ही भूनिएगा, ये नहीं कि हाई फ्लेम में भूनेंगे ना तो मूंग दाल जो है कच्ची रह जाती है। एकदम भरभरी सी देखिए दाल बनकर तैयार हो गई है पक्के। तो इन्हों हटा देंगे हम गैस पर से। अब यहाँ पर मैंने जो डो बनाकर मैदे का रखा था, ये पंद्रह मिनट टोटल हो चुके हैं। तो इनको एक बार फिर से हाथों से मसल कर तैयार करेंगे और इनका हम छोटा-छोटा पेड़ा बनाकर तैयार कर लेंगे, काट काट कर। जैसे आप रोटी का बनाते हैं पेड़ा, इसी तरीके से थोड़ा सा छोटा बनाएंगे रोटी के डो से, पेड़े से। तो इनको दोनों हथेलियों में हम मसल कर एक टिक्की सी जैसी तैयार कर लेंगे और इनको हल्का सा हम बेल लेंगे, क्योंकि मैदा है ये हाथ से फैल नहीं रहा था। तो जो है अब इनमें हम मूंग दाल का जो फिलिंग मैंने मैंने बनाकर तैयार की थी ये डाल देंगे एक टेबल स्पून, मतलब एक चम्मच। और इनको चारों तरफ से घुमाकर इस तरीके से ऊपर वाला निकाल देंगे हिस्सा। अगर एक्स्ट्रा लग रहा है, नहीं लग रहा है तो दबाकर इनको इस तरीके से फ्लैट कर दीजिए। तो इस तरीके से देखिए आसान है ना एकदम बनाना। तो इनको हम अब बेल देंगे, बेलन से हल्के से बेलन मारना है, ज़्यादा नहीं। तो देखिए फिलिंग जो है दिख रही है इनके अंदर मूंग दाल की, फटना नहीं चाहिए, टोटली जो है फटता नहीं है फ्रेंड्स, घबराइएगा नहीं। तो मैंने पहले से तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तो यहाँ पर देखिए तेल हमारा अच्छा गरम हो गया है।
तो ध्यान रखिएगा, गैस का फ्लेम एकदम लो टू मीडियम करके ही इनको फ्राई कीजिएगा mung daal Kachori को। जैसे मैंने अभी ये पूरियाँ डाली है तेल में, तो एकदम हल्के हल्के बबल आ रहे हैं और एकदम हल्का होकर ये पूरियाँ ऊपर जब आ जाएं तो इनको जो है तुरंत पलट दीजिएगा। तो थोड़ा-थोड़ा तेल स्पैचुले से हम कचौड़ियों पर डालेंगे तो इससे क्या होगा कि कचौड़ियाँ बहुत जल्दी से फूल जाती हैं। अब जैसे लगे आपको दो से तीन मिनट हो गया, हल्का सा जो है वो कचौरियाँ फूलना शुरू हुई हैं, तो इनको एक बार पलट दीजिएगा। देखिए उलट पलट कर हमने इनको सेक लिया है। तो अभी अच्छी तरीके से पूरी तरीके से सिकी नहीं है और कचौरी देखिए एकदम लेयर में ऊपर कैसे फूल कर आ गई हैं। उनके ऊपर कचौरी के ऊपर एकदम लेयर सी फट गई है। तो ये जब इस तरीके से कचौरी फूलती है पैन में तो देखने में बहुत अच्छा लगता है और जब इसको खाएंगे तो एकदम जैसे लगता है कि हम समोसा खा रहे हैं, इस तरीके से लगता है। बहुत ही मज़ेदार की कचौरी बनती है। तो मैंने अपने चैनल पर गेहूं के आटे की कचौरी बनाकर ऑलरेडी डाली हुई है। अगर आप गेहूं के आटे से बनाना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को देखिएगा फ्रेंड्स। और ये जो है अब ये सिक कर तैयार हो गई है mung daal Kachori. तो अब हम इनको एक एक करके निकाल लेंगे। तो अब मैंने देखिए यहाँ पर पूरी कचौरी सेक कर तैयार कर दिया है मूंग दाल की। बनाना एकदम बिल्कुल आसान है, बहुत ही मज़ेदार की लग रही है, देखते ही मुंह में पानी आने लगा। फ्रेंड्स, इसके साथ आप आलू की सब्ज़ी बनाइए या फिर खट्टी मीठी चटनी बनाइए, हरे धनिया की चटनी या फिर इमली की चटनी। अगर आपको चटनी बनाना नहीं आता तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उस रेसिपी को ज़रूर से ज़रूर लाऊंगी। हमारी वीडियो आज की कैसी लगी फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। अब जो है इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़ेदार की ये कचौरी खाने में लगती है। बारिश का समय है, कचौड़ी पकौड़ी तो बनता ही रहता है। एक बार mung daal Kachori ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स, आपसे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट कर रही हूँ। मेरी रेसिपी जो है बहुत आसान तरीके से बनने वाली होती है। मैं कोशिश करती हूँ बहुत ही आसान तरीके से बने, जिससे कि हर घर में हर बिगनर बना सके। तो जो है आज की रेसिपी हमारी जो है पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स। एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट ज़रूर करके जाइएगा। और एकदम मसाला देखिए पूरी कचौरी में फैला हुआ है, एकदम भरा हुआ है। तो इस तरीके से बनाइएगा, खाइएगा, घर में खिलाइएगा सबको। तो मेरे वीडियो को फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी में। बाय दोस्तों।